हलो गाइज देशेशंगर प्रताप सेंग और यू आर वाचेंग स्पीएस स्टॉल जी ओन यूटिब चैनल दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा शनी और केतू के महायोग के बारे में कि शनी और केतू का हमारी लाइफ में कितना बड़ा खहिल है और अगर किसी बर्श चार्ट में अगर शनी और केतू का योग बनता है तो उससे आपकी लाइफ में क्या-क्या बदलावा सकता है क्या-क्या प्रॉलम हो सकती है और किन चीजियों का नुक्सान हो सकता है देखे शनी और केतू शनी जहाँ पर एक तरफ कर्म है और केतु यहाँ पर दूसी तरफ मोक्ष है शनी जब एक तरफ रूल, सिस्टम, रेगुलेशन को सिखाता है और केतु जो है वो इन चीजों को डिनाय करता है शनी हमें डूटिफुल बनाता है, वर्कॉलिक बनाता है, काम करने की छमता देता है और जो भी लाइफ में हमारा गेन है, जो भी हम लाइफ में पाते हैं, गेन करते हैं, वो कर्म के दवारा ही करते हैं के तू दूसरी तरफ हमें मोक्षी तरफ लेके जाता है हमें मेटलिस्टिक चीजों से अलग करता है के तू जो है वह सपरेशन का कारक है के तू डिटैच्मेंट का कारक है डाइवोर्स का कारक है के तू चीजों को स्लाइस कर देता है कट कर देता है और के तू उन चीजों को हमसे separate कर देता है जहां पर केतु की placement होती है या जहां पर केतु का aspect पढ़ता है आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो योग इतना ज़्यादा खास है कि वैसा योग अगर आपके बर्चार्ट में बन रहा है तो आपको सावधानी की बहुत ज़्यादा ज़रुवत है क्योंकि शनी और केतु का योग आपके जिस हाउस में बनेगा उस हाउस का लॉस हंड़ेड परसंट होगा यानि उस हाउस की चीजें आपको नहीं मिल पाएगे अब कई भाईयोंने हमें ये बोला है कि Mr. Singh तोड़ा सा चार्ड के थुरू अगर आप समझाओगे तो चीजें ज़्यादा के रिल्ली समझ में आएगी अधरवाइज जिन लोगों को एस्टालजी आती है उनके लिए तो ठीक है लेकिन जिनको एस्टालजी नहीं आती है वो कैसे इन चीजें को समझें तो इसलिए मैंने आज आपके लिए चार्ड बनाया है और इसमें मैं ये बताऊंगा कि केतू की प्लेस्मेंट जहां पर होती है और शनी का अगर एस्पेक्ट अगर उस हाउस के उपर पड़ जाता है तो किस चीज का लॉस होता है और ये जो दोनों योग है जहां पर केतू बैठा है या जहां पर शनी देख रहा है इसका संबन हमारी पास्ट लाइफ से है लिकाज केतू की जो प्लेस्मेंट है वो ये बताती है कि पास्ट लाइफ में आप इन चीजों को कम्पलीट कर चुके हो और जो थोड़ा बहुत बच गया है उसको आप कम्पलीट करने के लिए आए हो और इनिशल लाइफ में आप उन चीजों का एक्सपीरियंस लेते हो जहां पर केतू प्लेस्ट होता है और जहां पर राहू प्लेस्ट होता है वो चीज़े हम लाइफ में बाद में करते है तो केतु क्या हुआ हमारी past life और हमारी initial life experience और रहु हुआ हमारा future केतु जिस house में होगा उस house की चीज़ें आपको easily मिल पाएंगे उस house की चीज़ों का आप life में experience करोगे और बाद में केतु वहां से आपको separate कर देगा अब अगर केतु आपको separate कर रहा है और शनी अगर उसको देख रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि उस house से समंधी चीज़ों को करना आपका करमा है और आपकी need भी है अब केतु तो एक तरफ उन चीज़ों से हमें separate कर रहा है क्योंकि केतु यहां दिखा रहा है कि आप complete हो चुके हो लेकिन Saturn उस need को क्यों show कर रहा है Saturn हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है Saturn ऐसा क्यों कर रहा है कि जिसके कारण हमें वो चीज़ें करनी पड़ रही है जबकि हमारी बिल्कुल भी इच्छा नहीं करनी की फिर भी करना पड़ रहा है वो इसलिए है कि past life में जो आपने करमा किया है जिन चीज़ों को आपने हासिल किया है उसमें से कुछ चीज़े जो है वो बच जाती है और उनी चीज़ों को करने के लिए आप इस जनम में द्वारा से आते हो केतु हमें काम से separate कर रहा है केतु हमारा mind जो है वो divert करता है हमारा जो मन है वो उस काम में लग नहीं पाता है जहांपर केतु की placement होती है हम society के rules को follow नहीं करते हम system को follow नहीं करते हम उस house की चीज़ों को follow नहीं करते हैं यहाँ पर केतु प्लेस होता है क्योंकि past में हम वो चीज़ें कर चुके हैं अब इसके उपर अगर शनी का aspect पढ़ रहा है तो शनी का aspect पढ़ने का मतलब है कर्मा और कर्मा भी ऐसा जहां पर आपका मन नहो केतु जो है वो यह बता रहा है कि उस house की चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी यानि इस सुरुवात में मिलेंगी बाद में केतु वहां से आपको separate करेगा और शनी क्या कर रहा है डिले कर रहा है यानि उस house से संबन्दी चीज़ें जो आपको मिलनी है शनी उसके लिए आपको डिले कर रहा है आपको efforts लगाने पड़ेंगे तो जब यह combination बनता है ऐसा योग बनता है कि केतु को पर शनी के द्रिस्टी हो और शनी केतु का योग हो यानि शनी केतु अगर दोनों एक साथ बैठे हो तो उस particular house का नुकसान होता है अब जो द्रिस्टी पड़ रही है सेटन की वो कब कब पड़ेगी कैसे कैसे पड़ेगी उसके बारे मैं आपको बता रहा हूँ केतु मालिजे की आपके first house में है यहाँ पर केतु है यहाँ फरस्ट house यानि लगना और लगन चार्ट और मून चार्ट दोनों चार्ट से आप इस चीज़ को समझ सकते हैं लगन का मतलब यह हुआ कि जो हमें लोग देख रहे हैं जो हमें संसार देख रहे हैं हम उनको कैसे दिखाई दे रहे हैं हमारी जितनी भी चीज़े हैं उनको कैसे दिखाई दे रहे हैं वो आपका लगन हो गया और मून चार्ट हो गया जो आप परस्टनली एक्स्पीरियन्स कर रहे हो जो आप अंदर से फील कर रहे हैं दुख हो, सुख हो, कुछ भी हो जो भी आप personally feel कर रहे हैं वो आपका moon chart हो गया अब केतु अगर लगन chart में या moon chart में अगर first house में है तो Saturn इसको कब-कब देख सकता है Saturn इसको जब देख सकता है जब Saturn अगर यहाँ पर हो यहाँ से Saturn का third aspect पढ़ेगा first, second, third third aspect Saturn का यहाँ पर पढ़ेगा और वो केतु को देखेगा ठीक है दूसरा Saturn इसको कब देखेगा Saturn इसको जब देखेगा जब Saturn की placement यहाँ पर हो सकती है यहाँ अगर Saturn है तो अपने tenth aspect से केतु को देख रहा है और जो तीसरा aspect है Saturn का वो जब पढ़ेगा जिब Saturn केतु के बिलकुल सामने होगा यहानि seventh aspect तो इसका मतलब यह हुआ कि Saturn अगर केतु से fourth अवे है seventh अवे है या eleven अवे है तब Saturn का aspect जो है वो केतु के उपर पढ़ेगा केतु अगर tenth house में है तो केतु से फॉर्थ अवे ट्रेटन क्या हुआ फोर्थ हाउस में मतलब यहां फर्स्टाउस में आया सावे हुआ यहीं सेटन यहां आया और एलेवेन तौट आवे हुआ की सैटन यहां पर आगया ठीक है? तो ये तीन aspects अलग-अलग होंगे आप इस चीज़ से जान पाओगे कि Saturn की placement कहां है केतू कहां पर है Saturn का aspect केतू को पर कैसे पढ़ रहा है अब इसमें क्या होगा? अब जैसे केतू आपके first house में है तो यहां पर ये आपकी personality को बिगाड़ेगा personality आपकी बिगड़ सकती है आप बहुत weird तरीके से वेभार करेंगे आप अपने सरीर का ध्यान नहीं रखेंगे आप अपनी personality का ध्यान नहीं रखेंगे आप ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहेंगे जिसका फाइदा personally आपको मिले लगन का संबन्द है आपके fame से आपकी पहचान से तो यहाँ पर केतू और सैटन का योग आपकी पहचान को खराब करेगा आपको लगेगा यार मैं क्यूं अपने लिए कुछ करूँ क्यूं मैं अपने सरीर का ध्यान रखूँ क्यूं मैं चीज़ों को करूँ यह सारी चीज़ों आपके अंदर होंगी लेकिन फिर भी सैटन उस काम को करवाएगा अब इसमें दो तीन चीज़ों और भी आती कि केतू जो है वो कौन सी राशी में प्लेस्ट है केतू एरीज में है टॉरस में है, जैमनाय में है कैंसर में है किस राशी में केतू प्लेस्ट है उसका भी बहुत बड़ा फर्क आएगा कि केतू यहां पर उच का है कि नीच का है केतू अगर यहां नीच का है तो नुकसान जादा होगा सैटन का अगर यहां पर नीच एस्पेक्ट पड़ता है यानि अगर यहां एरी साइन आता है तब भी नुकसान होगा because Saturn जो है अपनी नीच दिरिस्टी से first house को देख रहा है तो first house की चीजों को Saturn यहाँ पर बिगार सकता है यानि completely first house की चीजों का loss अब इसमें health का भी loss हो सकता है कोई बीमारी हो सकती है कोई परिशानी हो सकती है because लगन जो है उससे देखा जाता है आपकी आयू क्या है आयू का बल क्या है अब अगर यह योग अगर आपके second house में बनता है second house में अगर केतु का योग बनता है और Saturn की placement अगर यहां पर होती है तो Saturn का aspect केतु को पर पड़ेगा Saturn की अगर placement यहां पर होती है तो Saturn का 10th aspect जो है वो केतु को पर पड़ेगा अगर Saturn की placement यहां पर होती है अब Saturn का जो aspect है 7th aspect वो केतु को पर पड़ेगा तो यहां पर केतु क्या करेगा यहाँ पर केतू money से, wealth से, saving से family value से आपको separate करेगा यानि second house की चीज़ों का loss completely loss पूरी तरह से loss because Saturn क्या कर रहा है? चीज़ों को delay कर रहा है और केतू क्या कर रहा है? आपको उन चीज़ों से separate कर रहा है अब केतू की placement अगर यहाँ पर होती है और Saturn अगर आपके यहाँ पर है तो Saturn का third aspect केतू के पर आया Saturn अगर यहाँ पर है Saturn का tenth aspect जो है वो केतू के पर आया और Saturn अगर ninth house में है तो Saturn का seventh aspect केतू के पर आया तो third house बहुत ही खास है third house का मतलब हो गया कि जहां हम लोगों से communicate करते हैं जहां हम लोगों से बात करते हैं third house यानि आपके younger siblings जो लोग आपके साथ काम करते हैं उसका सम्मन third house है third house का सम्मन आपके पड़ोसियों से हैं आपके neighbors और जो भी आप schedule अपना तיयार करते हो कोई भी आप काम कर रहे हो इवेंट्स कर रहे हो जो प्लानिंग करते हो जो सैडूल अपना तियार करते हो उसका संबन भी थार्ड हाउस से है तो के तु यहाँ पर थार्ड हाउस की चीजों को डेमेज करेगा यानि छोटे भाई वहन का जो सुख होता है उसको बिगाड़ेगा और जो आपके नेवर्स हैं उनके साथ जो आपका रिलेशन है वो बिगड़ सकता है और बात करने में लोगों से मिलने में आपकी ज़्यादा दिल्चस्पी नहीं होगी ज़्यादा आप चीजों को प्लान नहीं करेंगे चीजों को system में लाना systematic तरीके से करना वो सारी चीज़ें आप like नहीं करेंगे तो उसके चक्कर में क्या होगा आपका third house बिगड़ जाएगा तो अगर third house बिगड़ रहा है तो loss किसका हुआ? loss हुआ आपके लगन का क्योंकि third house का जो gain है वो आपका लगन हुआ right तो आपका loss हुआ third house की चीज़ें आप नहीं कर रहे हैं आपको हो रहा है loss और second house का loss होगा because third house का जो gain हाउस है वो second house भी है यानि fourth house third से second यानि third house का gain और 11th house यानि third house के through gain तो अगर third house बिगड़ेगा तो ये दो चीज़े आपकी बिगड़ जाएगे यानि आपका सुख बिगड़ जाएगा आपका नाम बिगड़ जाएगा fourth house में अगर केटु आता है अगर यहाँ केटु है Saturn के साथ केटु हो यहाँ कहीं भी अगर Saturn के साथ अगर केटु होता है तब भी वो बात है Saturn की placement जो है वो थोड़ी prominent हो जाती है और Saturn का जो aspect है वो यह मान के चलो कि अगर चीज 100% नहीं है तो 90% है 80% है 70% है लेकिन अगर Saturn केटु का अगर योग बन रहा है तो इसका मतलब यह हो गया कि योग जो है वो 100% हो गया अब केटु सेटु का योग सांसारिक सुखों का नुकसान लिकास fourth house जो है वो आपका सुख है आपकी जो mother का house है वो fourth house है आपका जो childhood है वो fourth house है आपकी जो बच्छपन की education है वो fourth house है fourth house का संबन्द आपकी property से है, homeland से है तो केटु यहाँ पर इन सब चीजों से आपको separate करने आया है आप अपने घर का रहन से एन का ज़्यान नहीं रखेंगे आप अपने mother father की बातों पर ज़्यान नहीं देंगे जो भी उनका system है, जो भी आपका घर का system है आप उचीजों को ज़्यादा follow नहीं करोगे Saturn के कारण मजबूरी होगी follow करना एक आपकी मजबूरी हो सकती है लेकिन अंदर से मन नहीं होगा तो Saturn यहाँ पर सांसारिक सुखों की शती करता है फिफ्थ हाउस में अगर केतु आता है फिफ्थ हाउस में अगर केतु आएगा तो Saturn अगर आपके यहाँ पर है तो Saturn का aspect केतु को पर पढ़ रहा है दूसरा Saturn का 10th aspect 10th aspect जब पढ़ेगा 7, 8, 9 7, 8, 9, 10 Saturn अगर यहाँ पर है तो Saturn का 10th aspect केतु को पर पढ़ेगा राइट मतलब अगर मैं गलती भी कर रहा हूँ थोड़ी बहुत तो आप इस चीज को अंडिस्टेंड कर सकते है क्योंकि यहाँ से अभी प्रॉपर तरीके से मुझे दिखाई नहीं दे रहा है तो Saturn का 10th aspect जब पढ़ेगा जब Saturn केतु से 4th अभे होगा तो Saturn का 10th aspect जो है वो केतु को पर आएगा और Saturn अगर यहाँ पर है अगर Saturn यहाँ प्लेज है तब भी Saturn केतु को देखेगा और Saturn अगर यहाँ प्लेज है यहाँ मेंगे सैटन केतु को देखेगा 5th house का loss होगा 5th house की चीजों का loss Child birth का loss Romantic activities का loss Creation का loss Creative चीजों का loss लग जो है वो ज़्यादा साथ नहीं देगा लव रिलेशन के उपर आप ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे और अगर ध्यान दिया हुआ अगर होगा विकाज केतु या नहीं आपका experience तो आप वहाँ पर लॉस देखेंगे कि आपका लॉस हो रहा है तो सैटर्न केतु का योग ये बताता है कि फिफ्थ हाउस की चीजों का लॉस हो सकता है आपकी लाइफ में आप फिफ्थ हाउस संबन्दी चीजों को लेके केरलेस रहेंगे लविंग पार्टनर को लेके बहुत जादा केरलेस रहेंगे ज्यादा ध्यान ने देंगे अब यह बाहर कहीं मैजुक चल रहा है पता नहीं क्या तो लोविंग पार्टनर के उपर ज्यादा ध्यान ने देंगे बहुत ही वीर्ड तरीके से उसके साथ आप गवार करेंगे आप अंदर से फील नहीं कर पाएंगे उसको love, romance, care ये सारी चीज़ें आपके अंदर नहीं होगी सुरुवात में सारी चीज़े होगी सुरुवात में केतू आपको इन चीज़ों का experience करवाएगा और Saturn जो है उन चीज़ों का हासिल नहीं करने देगा तो फिफ्थ हाउस की चीज़ों का loss होगा चटे घर में अगर केतु सैटन का योग बनता है यनि चटे घर में अगर केतु होता है और अगर सैटन यहाँ पर है तो सैटन का थर्ड एसपेक्ट के दूपर आया और अगर सैटन यहाँ पर है तो सैटन का टैंथ एसपेक्ट जो है केतु को पर आया और अगर Saturn 12th house में है तो Saturn का 7th aspect केतु को पराया और अगर Saturn और केतु का योग अगर छटे घर में है तब यहाँ पर यह जो योग है बहुत प्रोमिनेंट हो जाता है तो यहाँ पर किस चीज का लॉस होगा यहाँ लौस होगा आपकी जॉब का, आपके डेली के काम का छटा घर जो है उसका संबन एडिक्शन से है तो आप किसी नी किसी चीज के शिकार हो सकते हैं कोई नशे की आदत आपको हो सकती है छटा घर जो है वो बीमारियों का है तो सुरुवात में हो सकता है आपको कोई न कोई बीमारी लगे चटा घर का संबन आपके मैटरनल अंकल से है विकॉस फोर्थ हाउस आपकी मदर फोर्थ हाउस से थर्ड अवे यानि आपके मामा शिरी तो उनका भी केतु यहां पर लॉस करवाता है यानि आपकी लाइफ से आपके जो मैटरनल अंकल है उनका लॉस करवाता है बड़ एक चीज यहां पर बहुत अच्छी है कि छटा घर जो है वो enemies का है शत्रों का है और केतू आपके शत्तों को यहाँ पर dissolve करेगा और Saturn जो है उनको punish करेगा तकलीफ देगा Because Saturn की placement यहाँ पर होती है वहाँ तकलीफ होती है दुख होता है तो यहाँ जो दुख मिलेगा वो आपके मामा शरी को आपके maternal अंकल को और जो आपका enemy बनेगा उसको यहाँ तकलीफ महसूस होगी 7th house में अगर केतू आता है पहन काम नहीं कर रहा है अच्छे से 7th house में अगर केतू आता है तो Saturn अगर यहाँ पर है 5th house में तो Saturn का 3rd aspect केतू को बढ़ा रहा है Saturn अगर आपके तो Saturn का 10th aspect केतू को बढ़ाएगा और अगर Saturn अगर आपके 1st house में है तो 7th aspect केतू को बढ़ेगा और अगर Saturn केतू का योग अगर एक साथ है 7th house में तब योग जो है प्रॉमिनेंट हो जाता है तो यहाँ लॉस होगा 7th house की चीजों का marriage को लेके यह partnership को लेके आप बहुत ज़्यादा careless रहेंगे या तो marriage होगी नहीं होगी तो चलनी पाईगा और बहुत तकलीफ महसूस करेंगे 7th house से समदनी चीजों को लेके कोई भी deal करते है कोई भी assignment अगर आप sign करते हैं तो चलनी पाईगा क्योंकि केतु जो है आप कुछ चीजों से सेपरेट करेगा और सेटर नहीं चीजों को होने नहीं देगा यहनि 7th house की चीजों का loss marriage का loss partner का loss और 7th house का समदनी अपोजिट वर्ड से लोगों से लोगों से जो आपका relation है वो बिकड़ेगा लगन में रहु आएगा तो सारा दिहान क्या हुआ आपके अपने तरफ आ गया लगन की तरफ आ गया तो 7th house से जो समदनी है वो बिगड़ जाएंगे लेकिन सेटर केतु का योग कर्मा आपको देगा केतु अगर आपके 8th house में आता है अगर यहां केतु आता है तो 8th house का समदनी है आपके इन लॉज से आपके पार्टनर की सेविंग से 7th house यानि मैरिज मैरिज से होने वाला गेन यानि 8th house यानि जो भी आपका प्राइवेट सेक्सवल जो भी रिलेशन है अपने लाइफ पार्टनर के साथ वो आपका 8th house हो गया 8th house का समदनी है इन ट्रेजरी से यानि जो भी छुपा हुआ पैसा होता है उसका समदनी 8th house से है यानि किसी के गोज़र जाने के बाद जो पैसा मिलता है वो 8th house है और 8th house मागर Saturn केतु आता है तो अगर किसी मेल का अगर चार्ट है तो केतु सेटन का योग उसको थोड़ी प्रॉलम देगा बीमारी देगा और कहीं न कहीं आदमी को केतु सेटन का योग जो है वो important बनाता है तो जो sexual जो energy है वो बिगड़ती इसके चकर में और marriage जो है आपकी उसमें बड़ी प्रॉलम आती है और कई बार ऐसी बीमारियां होती है जो बहुत ही तकलीफ दे होती है तो अगर सेटन अगर आपके 6th house में है तब सेटन का aspect यहां पर पड़ेगा और अगर सेटन अगर आपका 11th house में है तो अपने 10th aspect से यहां पर देखेगा केतू को और अगर सेटन अगर आपके 2nd house में है तब सेटन अपने 7th aspect से केतू को देखेगा केतू अगर आपके 9th house में आता है और सेटन अगर केतू के साथ है यह सेटन का aspect अगर यहां पर पढ़ रहा है, तो 9th house की चीजों का loss, father का loss, higher education का loss, और जो भी आपका धार्मिक belief है, उन सब चीजों का loss हो सकता है, आप अपने धर्म के अंदर कोई न कोई बदलाव कर सकते हैं, यह धार्मिक चीजों में आपका ज्यादा इंटरेस्ट नहीं होगा, आपको चीजों बख्वास लगेंगे, पुजा, पार्ट, क्या यार बेकार की चीजों, यह सारी चीजों आपके साथ हो सकती हैं, 10th house में अगर केतू आता है, तो carrier का loss, नाम का loss, repetition का loss, अगर यहां पर 10th house में केतू है, और सेटन का अगर aspect पढ़ रहा है, अगर केतू यहां पर है, और सेटन इसके साथ है, या सेटन अगर 8th house में है, या सेटन यहां पर बैठा हुआ है, या सेटन यहां पर है, और यहां पर तो नहीं होगा, यहां पर, अगर सेटन यहां पर है, तो इसका 10th aspect के दूख पर पड़ेगा और अगर Saturn का नीच aspect पड़ता है यानि अगर यहाँ Aries sign है या यहाँ पर 8 नमबर अगर आता है स्वरी 8 नमबर नी दो नमबर अगर आता है यहाँ पर केतु नीच का माना जाता है तो यहाँ पर आपका जो कर्म है वो बिगड़ जाता है यानि इनसान ऐसा कर्म करता है जिसको सुसाइटी लाइक नी करती है ऐसे लोग अपने कर्म के थुरू ही अपने आपको बदनाम करते हैं अपनी वैलू को गिराते हैं और Saturn इनसान को कहीं न कहीं जिद्धी भी मनाता है उस काम के लिए आदमी उस काम को करने की कोशिश करता है क्योंकि समझता ही मेरी नीड है और केतु यहां पर इनसान को अंधा बना देता है क्योंकि केतु जो है उसका अपना हैड नहीं है तो 10th house जो है उसको केतु यहां control कर रहा है अब जिसका head ही नहीं है वो चीज़ों को कैसे देखेगा यानि कोई अंधा इंसान आपको कैसे guide कर सकता है तो एक तो 10th house की चीज़ें आपको मिली नहीं because 9th house यानि father father का gain और कहीं कहीं 10th house को भी father house माना जाता है तो यहां father का loss करवा सकता है father की value का loss करवा सकता है और आपकी जो public visibility है जो आपकी social duty है जो आपकी समाजिक value है उन सब चीज़ों का loss हो सकता है इंसान ऐसे करम करता है जिसका कोई मतलब नहीं होता अजीव type की सोच होती है ऐसे काम को करेगा जो दूसरे लोग देखके उसको बहुत ही अजीव समझेगे यार ये इंसान ऐसा क्यों कर रहा है किसी system को follow नहीं कर रहा है किसी rules को follow नहीं कर रहा है किसी तरीके को follow नहीं कर रहा है ऐसा इंसान अपनी ही जिद में रहता है और अपनी ही साप सी काम करता है और उसका जो result होता है आगे चलके loss में आता है 11 में घर में अगर केतु का योग बनता है अगर केतु अगर आपके 11 में घर में है तो बड़े भाई का loss friend circle का loss income का loss और इन सब चीजों को लेके इंसान लापरवा रहता है और यह जो loss है यह completely loss है यह चोटा मोटा loss नहीं है क्योंकि केतु आपको वहाँ से separate कर रहा है और सैटन वहाँ की चीजों को नहीं लेने दे रहा है और जो हम बोलते हैं सैटन 35 के बाद देगा तो 35 के बाद कहा से देगा जो वहाँ केतु बैठा हुआ है और अगर केतु सैटन का अगर योग बन रहा है तो यहाँ पर सैटन जो है वो 35 के बाद भी मैच्वर नहीं हो पाएगा यानि Saturn यहां की चीज़ों को 48 के बाद एचीव कर सकता है कहीं भी अगर Saturn Ketu या Saturn Rahu अगर बैठे हुए है तो Saturn जो है वो 48 के बाद जाके मैच्चोर होंका यानि उस house की चीज़ों जो है 48 के बाद मिलेंगी और यहां पर केतु क्या कर रहा है इन चीज़ों से आपको सेपरेट कर रहा है तो चीज़ें कहां से मिलेंगे Saturn Ketu का योग अगर 12th house में बनता है अगर 12th house में अगर केतु है और अगर Saturn 12th house में केतु के साथ प्लेज़ट है या Saturn 10th house में placed है तो यहां से 3rd aspect से केतु को देखेगा या Saturn आपके 3rd house में अगर है तो अपने 10th aspect से केतु को देखेगा या Saturn अगर आपके 6th house में है तो 7th aspect से केतु को देखेगा और अगर Saturn केतु का योग अगर एक साथ है तो योग जो है वो prominent हो जाएगा तो यहां क्या होगा 12th house का संबन्ध है मोक्षा से यानि जो भी आपकी spiritual journey होती है जो भी आपका fantasy world होता है उसका संबन्ध 12th house से तो आध्यात्म की चीजों में अगर आप आते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि केतु जो है metalistic चीजों से आपको अलग करता है और सनी क्या है आपका कर्मा केतु मोक्ष और सनी कर्मा और 12th house क्या है spiritual कर्मा यहां पर सनी और केतु का योग आपको सन्यासी बनाता है आपको संसार से अलग करता है और आपको मोक्ष की तरफ लेके जाता है यहां metalistic चीजें बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पर क्या है यहाँ पर एक ऐसा माहौल है जहाँ पर आप जाते हो और जहाँ पर आप डारेक्ट गॉड से बहगवान से कनेक्ट होते हो Because 12th house जो है मोक्ष का house है और 12th house अगर दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो pleasure का भी house माना जाता है Because 8th house यानि आपका जो भी sexual comfort से हो 12th house यानि आपका pleasure तो K-2 Saturn का योग आपको pleasure से भी अलग करता है Because 12th house रप्रिजन करता है bad comforts को तो K-2 Saturn का योग आपका relation जो है उसको विगाड सकता है आपकी जो marital life है उसमें problem आ सकती है unmetallistic चीजों के लिए 12th house बहुत अच्छा है अगर K-2 और Saturn अगर 12th house में है पर ये metalistic चीजों को यहाँ पर loss करता है अब बात यह आती है कि K-2 Saturn अगर 12th house में है और आप बार बार अपने घर को छोड़के भागते हो आपको घर में रहने का मन नहीं करता है और घरवाले आपकी चक्कर में बहुत जादा परिशान है कि हमारा बच्चा कहां जा रहा है फिर भी आप चीजों को understand नहीं करते हैं समझते नहीं हो क्यों नहीं समझते हैं क्योंकि सात्मा है शनी शनी यानि आपकी जिद्ध आपका कर्मा जो आपको करना ही करना है और सैटन और केतु अगर एक साथ हैं तो यहां कर्म और केतु क्या करेगा उस कर्म को अंधा कर देगा यानि अंधों के दरब कर्म करना इंसान को यहीं नहीं पता कि मैं अपना नुकसान कर रहा हूं कि अपना फायदा कर रहा हूं और ऐसे लोग बड़े जिद्धी होते हैं इनको आप कितना भी समझाओ समझ में नहीं आता है समझ में नहीं आता उसकी एक बहुत बड़ी वजा है कि केतु आपको समझने नहीं दीता और सैटन क्या है आपको उस कर्म की तरफ डालता है और अगर यहाँ पर सैटन का अगर नीच एसपेक पड़ता है किसी भी हाउस में तो आपका कर्म जो है वो और भी ज़्यादा गलत हो जाता है यानि केतु अगर एक नंबर साइन के उपर है एरीस साइन के उपर है तो यहाँ पर सैटन अगर बैठेगा तो नीच का हो जाएगा और सैटन अगर देखेगा तो सैटन की नीच दिरिश्टी यहाँ पर पड़ेगी तो फर्स आउस में है अगर है योग तो आदमी जो भी कर रहा है लोग उसको समझाने मान रहें फोर्थ आउस में है खुद के सुख को खुदी बरबाद करता है इंसान घर का समान बेज़ देगा प्रॉपर्टी बेज़ देगा लापरवा रहेगा मदर की केर नहीं करेगा पंचम भाव में संताम की केर नहीं करेगा साथमे घर में लाइफ पार्टन की केर नहीं करेगा नवम भाव में पिता की केर नहीं करेगा अस्टम भाव में जो भी उसका प्राइवेट जो रिलेशन है उन सब चीजों की केर नहीं करेगा तो उसकी चक्र में जो उसका अपना जो लाइफ पार्टनें उसे छोड़ सकता है तैंथ हाउस में करम इंसान अंधों की तरह कर रहा है उसको यहीं नहीं पता कि मैं क्या करूँ अच्छा इसके लिए सबसे अच्छी चीज क्या है कि कोई भी हाउस अगर आपका डैमेज हो रहा है सैटन और केतू कारण तो उस हाउस से समभन्दी चीज़ों को लेके आप दूसरे की सला में अगर चलेंगे तो हो सकता है आपका बचाओ हो क्योंकि केतू यहाँ पर आपको उस हाउस समभन्दी चीज़ों को लेके रेमेडी भी नी करने लेगा क्योंकि केतू उन चीज़ों से लापरवा हो जाता है यहाँ पर केतू बैठता है तो इसलिए आप रेमेडी भी नी करेंगा आप सुझें क्यों remedy करूं में मुझे ज़रुती नियों खिल करने की लेकिन आपको ये भी दिखाई दे रहे हैं वो चीजें बेगड रही है आप उन चीजों को लॉस कर लेगा सुगाईद आज मैंने आपको बताया शनी और केतु के महायोग के बारे में अगर आप भी जाना चाहते हैं अपने शनी और केतु के बारे में और अगर ऐसा कोई योग अगर आपकी कुणली में बनता है तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप हमसे बात करना चाहें consult करना चाहें या personally हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी website के थुरू हमें mail कर सकते हैं message कर सकते हैं और guys आप हमसे बात भी कर सकते हैं so guys take care love you all and good bye